महासागर में सर्वाधिक व्यापक अकार्बनिक पेलाजिक निक्षेप निम्नलिखित में से कौन सा है? लाल सिंधु पंख, रेडियन लॉरियल लिपंक, ज्वालामुखी धूलि या फिर चूना प्रधान सिंधु पंख। तो कौन सा है? यह है लाल सिंधु पंख, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट है। एक सूचना आपके लिए विशेष है कि टीजीटी और पीजीटी के लिए जो भूगोल की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे वो बनना शुरू हो गए हैं और आपको दो वीडियो मिलेगा। पहला पार्ट मिलेगा आपको सोलह तारीख को, कल तो पंद्रह अगस्त है, सोलह तारीख को आपको मिलने वाला है, तो आप जो है उसको ज़रूर से वॉच करें। और वो आएगा आपका शाम को सात बजे, टाइमिंग अभी से नोट कर लीजिए, शाम को सात बजे आएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यही आपको सूचना देनी थी। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। संसार के सर्वाधिक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां उष्ण तथा शीत वायुमंडलीय धाराएं मिलती हैं, नदियां सागरों में प्रचुर मात्रा में ताज़ा जल प्रवाहित करती हैं, उष्ण तथा शीत सागरीय धाराएं मिलती हैं या फिर महाद्वीपीय शेल्फ तरंगित हैं। तो क्या है यह? उष्ण तथा शीत सागरीय धाराएं मिलती हैं। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चैलेंजर गर्त कहाँ स्थित है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, अंध महासागर में या फिर उत्तरी ध्रुव सागर में। तो जो चैलेंजर गर्त स्थित है वह है प्रशांत महासागर में। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। ग्रीनविच के पचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर का प्रतिध्रुवस्थ देशांतर है एक सौ पाँच डिग्री पूर्व, एक सौ पाँच डिग्री पश्चिम, पचहत्तर डिग्री पश्चिम या फिर एक सौ पचपन डिग्री पश्चिम। तो पूर्वी देशांतर का जो प्रतिध्रुवस्थ देशांतर है वह क्या है? वह है आपका प्रति एक सौ पाँच डिग्री पश्चिम। ऑप्शन कौन सा है? तो ऑप्शन आपका बी एक सौ पाँच डिग्री पश्चिम बिल्कुल करेक्ट है। मानचित्र पर जानकारी की मात्रा निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करती है? स्केल और अभिसामयिक संकेतों पर, मानचित्र के डिजाइन और रूपरेखा पर, प्रकाशक और इसकी कंपनी पर, या फिर मानचित्र के रंग और छपाई की विधि पर। तो किस पर निर्भर करती है? यह करती है स्केल और अभिसामयिक संकेतों पर। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है। स्थान जहां भूकंपीय घटना सर्वप्रथम अनुभव किया जाता है क्या कहलाता है? केंद्र, अधिकेंद्र, कोर या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। यह बोलता है अधिकेंद्र, जिसको बोलते हैं एपिसेंटर। ए या बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। जहाँ पे मान लीजिए भूकंप का अनुभव किया जाता है उसको बोलते हैं अधिकेंद्र। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अधिकतर पर्वत निर्माणकारी हलचलें उत्पन्न होती हैं पृथ्वी की आवरण परतें में, मेंटल में से, क्रोड में या फिर एस्थेनोस्फीयर में से। तो जो निर्माणकारी हलचलें उत्पन्न होती है पर्वतों में वह होता है एस्थेनोस्फीयर में से। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन लेते हैं। अपरदन के सामान्य चक्र की अवधारणा की संकल्पना किसने दी थी? डेविस डब्ल्यू एम ने, पैंक डब्ल्यू ने, स्ट्राहलर ए ने या फिर थार्नबरी डब्ल्यू डी ने। तो यह दी थी डब्ल्यू डेविस डब्ल्यू एम ने। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है।
जब सागरी लहरें एवं धाराएं नदियों द्वारा निर्मित डेल्टा परिवर्तित एवं नष्ट कर दें तो परिणाम स्वरूप अपक्षयित डेल्टा क्या कहलाता है? रुंडित डेल्टा, परित्यक्त डेल्टा, ज्वारनदमुख डेल्टा या फिर चापाकार डेल्टा। तो यह कहलाता है रुंडित डेल्टा। ऑप्शन नंबर इसका ए बिल्कुल सही है। पैन प्लेन शब्द का अर्थ क्या है? वाती अपरदन से निर्मित समतल सतह, नदी द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थल रूप, वृद्धावस्था में नदी चक्र द्वारा निर्मित समतल सतह या फिर मानवीय हस्तक्षेप निर्मित समतल सतह। तो इसका जो करेक्ट आंसर है पेन प्लेन क्या है? यह है नदी द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थल रूप। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल करेक्ट है। नदी अपरदन से विकसित भू आकृतियों का निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? तंग घाटी, बाढ़ी मैदान, तलहटी मैदान या फिर डेल्टा। तंग घाटी, तलहटी मैदान, बाढ़ी मैदान या फिर डेल्टा। तंग घाटी, तलहटी मैदान, डेल्टा या फिर बाढ़ी मैदान। इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा पहले होगा तंग घाटी, फिर तलहटी मैदान, बाढ़ी मैदान और फिर आएगा डेल्टा, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका भी बिल्कुल सही है। फियार्ड तट रेखा निम्नलिखित में इसके कारण निर्मित होती है। भूपृष्ठीय अपरदित तट का अधोगमन, हिम हिमनदित तट का अधोगमन, नदी निक्षेप या फिर समुद्री अपरदन। तो क्या है यह? हिमनदित तट का अधोगमन, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से सुमेलित नहीं है? थाल घाट कहाँ पे है, पाल घाट कहाँ पे है, भोर घाट केरल या फिर दिरू दीफू। तो जो थाल घाट दर्रा है यह स्थित है आपका कहाँ पे है? ये जो है थाल घाट महाराष्ट्र में है, ये बिल्कुल सही है। पाल घाट कहाँ पे है? पाल घाट जो है ये केरल में स्थित है, तो पाल घाट केरल में है। भोर घाट कहाँ पे है? तो जो भोर घाट स्थित है, पाल घाट पश्चिमी घाट में स्थित यह दर्रा केरल राज्य में नीलगिरी व अन्नामलाई पहाड़ियों में स्थित है, यानी कि ये कौन सा था? पाल घाट था। अब बात करते हैं भोर घाट के, तो भोर घाट कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में है और दीफू अरुणाचल प्रदेश में। तो ये कौन सा? एक और चार सही है, लेकिन पूछा है सही नहीं है। जब भी आप एग्जाम में क्वेश्चन लगाएंगे तो ध्यान रखेंगे कि नहीं पूछा गया कि हाँ पूछा गया है, इस वजह से कई सारे सिली मिस्टेक क्वेश्चन हो जाते हैं। तो जो गलत वाला आंसर है वो होगा गोवा और ये हो जाएगा पालघाट और भोरघाट। पालघाट केरल में है और भोरघाट महाराष्ट्र में। तो कौन सा है? हमारा आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित दिए गए कथनों पर विचार करना है। कयाल मालाबार तट की विशेष स्थलाकृति है। कयाल का प्रयोग मछली पकड़ने और अतः स्थलीय नौकायन में के लिए किया जाता है। कौन सा कथन सत्य है? तो एक और दो दोनों सत्य है। ये ये कयाल मालाबार तट की विशेषता है और जो है कयाल का प्रयोग मछली पकड़ने और अतः स्थलीय नौकायन के लिए किया जाता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट है।
निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सोनार कोलार में है, सोना कोयला झरिया, लौह अयस्क गुंटूर या फिर हीरा पन्ना। तो इसमें करेक्ट पूछा है तो विच इज द आंसर आप कौन सा हो जाएगा? यह हो जाएगा आपका सोना कोलार के लिए प्रसिद्ध है, कोयला झरिया में मिलता है और हीरा पन्ना के खान में। जो लौह अयस्क है ये गुंटूर में नहीं मिलता, यानी कि सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। भारत में जूट उद्योग प्रमुखता केंद्रित हैं केरल में, उड़ीसा में, उत्तर प्रदेश में या फिर पश्चिम बंगाल में। तो जो भारत में जूट उद्योग प्रमुख केंद्र है वह है पश्चिम बंगाल, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। मिट्टी में खारापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है शुष्क कृषि विधि, खेतों में जिप्सम का प्रयोग, वृक्षारोपण या फिर समोच्च रेखा के अनुसार कृषि। तो खारापन जो उसको दूर करने के लिए उपाय है क्या है वो खेतों में जिप्सम का प्रयोग, ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही है। मिलान प्रमुख रेशम उद्योग केंद्र किस देश में स्थित है? ग्रेट ब्रिटेन, इटली, फ्रांस या फिर जापान। तो ये स्थित है इटली में, बी ऑप्शन करेक्ट है। डोनबास नामक कोयला बेसिन स्थित है काला सागर और अजोव सागर के उत्तर में, कैस्पियन सागर के उत्तर में, अरल सागर के उत्तर में, बैकाल झील के उत्तर में। तो डोनबास जो कोयला क्षेत्र है यह स्थित है काला सागर और अजोव सागर के उत्तर में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। निम्नलिखित में से किस कोयले का उपयोग मुख्य रूप से लौह अयस्क को पिघलाने के लिए किया जाता है? एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट या फिर पीट। तो क्या आता है? बिटुमिनस का। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि सबसे उत्तम कोयल किस्म का जो कोयला है वो कौन सा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। वैसे भूकंप जिनका केंद्र 300 किलोमीटर से अधिक की गहराई पर हो, हो क्या कहलाते हैं? पाताली भूकंप, विवर्तनिक भूकंप, समस्थानिक भूकंप या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऐसे भूकंप जिनका केंद्र 300 किलोमीटर से अधिक की गहराई पर हो वो बोलता है पातालिक भूकंप, उसको बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया गया है जल विद्युत परियोजना और एक तरफ दिया गया है नदी। मैथान परियोजना कहाँ किस नदी पर है? तो यह स्थित है बराकर नदी पर। मैथान परियोजना बराकर नदी पे। यह most of the important question है आपके इस सेशन का। मैथान परियोजना बराकर नदी। सलाल परियोजना यह स्थित है चिनाब नदी पर, सलाल चिनाब नदी पर स्थित है। और राणा प्रताप सागर परियोजना यह स्थित है आपके चंबल नदी पर। और लास्ट में था टिहरी परियोजना, टिहरी स्थित है भागीरथी नदी पर। तो ए का तीन बी का चार किस ऑप्शन में दे रहा है देख रहे हैं, ए का तीन बी का चार ऑप्शन नंबर डी में दिया गया और डी इसका करेक्ट आंसर है। भारत में लावा पठार की अधिकतम मोटाई मिलती है गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में या फिर आंध्र प्रदेश में। तो भारत में जो लावा पठार की अधिकतम मोटाई मिलती है वो मिलती है महाराष्ट्र में। बी ऑप्शन करेक्ट है। तो चलिए हम उम्मीद कर सूची एक को सूची दो से मिलाना है। अभी अभी हमने इसको करेक्ट, अभी पीछे हमने इसको सॉल्व किया है। इसको मिलाना एक तरफ परियोजना है और एक तरफ इसकी अवस्थिति है।
चलिए इसको मैच करते हैं तो देखिए क्या हो जाएगा। जो भाखड़ा नांगल परियोजना वो किस नदी पर है ये आपको बताना था। तो भाखड़ा नांगल कहाँ पे है? ये है सतलज नदी पर। तो ए का चार। हीराकुंड, हीराकुंड कहाँ पे है? हीराकुंड है महानदी पर, हीराकुंड महानदी पर है। और इदुक्की कहाँ पर है? तो इदुक्की है आपके भाखड़ा नांगल सतलज पे है, हीराकुंड महानदी पर है और नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर और इदुक्की क्या है? पेरियार पे है। तो कौन सा है? ए का चार, बी का दो, ए का चार, बी का तीन है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? Norman E Borlaug, M S Swaminathan, G S Khush या फिर बी पी पाल। तो ये कौन है? ये हैं आपके फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ई, नॉर्मन ई बोरलाग। किस राज्य में, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक काफ़ी उत्पादन की जाती है? महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा या फिर कर्नाटक। तो कहाँ की जाती है? यह की जाती है कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तालचेर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है, आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में या फिर उड़ीसा में। कहाँ पर है? यह है उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। यदि पृथ्वी की घूर्णन गति न हो तो इसका परिणाम यह होगा कि दिन और रात का चक्र नहीं होगा, केवल एक ऋतु होगी, सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। तो यदि पृथ्वी घूर्णन गति न करे तो क्या होगा? इसका जो परिणाम होगा ये हो जाएगा आपका दिन और रात का चक्र नहीं होगा और तीसरा सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। शीतकालीन अयनांत विंटर सोलिस्टिक के संबंध में कौन सा कथन सही है? उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, यह 21 जून को होता है। दक्षिणी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है या फिर सूर्य सर्वोच्च पर होता है। तो कौन सा गलत है? ये हो जाएगा उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, ए ऑप्शन करेक्ट है। लौह अयस्क का निक्षेप निम्नलिखित में से किस क्रम की चट्टानों में पाया जाता है? टर्शियरी, धारवाड़, गोंडवाना या फिर विंध्यन। तो जो यह पाया जाता है यह पाया जाता है धारवाड़ क्रम की चट्टान में, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर से है सूची एक सूची दो से मिलाना है, इसे बताना है कौन सा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए मिलाते हैं इसको, और आप भी मिलाने की पूरी पूरी कोशिश करिए, जिससे कि आप क्या क्या होगा, जितना आप कोशिश करेंगे उतना आप क्वेश्चन सही कर पाएंगे। डेट्राइट कहाँ पर है? ये मोटर उद्योग है, डेट्राइट है मोटर उद्योग। ए का दो। हैमबर्ग क्या है? हैमबर्ग जो आपका पोत निर्माण है, हैमबर्ग पोत निर्माण। और पिट्सबर्ग क्या है? आपको पता होगा लोहा इस्पात। और ओसाका जो है वस्त्र उद्योग। ए का तीन, बी का चार, ए का तीन बी का चार किसमें है? ए का तीन बी का चार, और ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए का तीन बी का चार, एक और मिलाना है। सी का क्या था? पिट्सबर्ग किसका था? तो पिट्सबर्ग था आपके ऑप्शन नंबर बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। ए का तीन, बी का चार, सी का एक और डी का दो मैंने ऊपर मिला दिया है, आप वहाँ से मैच कर सकते हैं। विश्व में सबसे बड़े कोयले के भंडार किस देश में हैं? यूएसए, भारत, यूक्रेन या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो कहाँ पर हैं? यह है आपके यूएसए में। ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्न में से किस देश की स्थानांतरणशील कृषि को तमराई के नाम से जाना जाता है? श्रीलंका, म्यांमार, फिलीपींस या फिर थाईलैंड। तो यह है थाईलैंड में जो स्थानांतरणशील कृषि है उसको तमराई के नाम से जानते हैं। किरकुक जो विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है कहाँ स्थित है? ईरान, इराक, कुवैत या फिर रसिया यानी कि रूस में। यह है इराक में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पुनर् पुनर्नवीकरण ऊर्जा नहीं है? भूतापीय ऊर्जा, जल विद्युत, आणविक ऊर्जा या फिर सौर ऊर्जा। तो जो आणविक ऊर्जा होती है यह जो है इसको इसको रिसाइकिल नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इसका, सी ऑप्शन करेक्ट है। ट्रांस कॉन्टिनेंटल स्टुअर्ट राजमार्ग किसको जोड़ता है? पश्चिम में पर्थ और पूर्व में सिडनी, उत्तर में पोर्ट वीपा और दक्षिण में पोर्टलैंड, पश्चिम में पोर्ट हालैंड और पूर्व में ब्रिस्बेन, या फिर चौथा है उत्तर में पोर्ट डार्विन और दक्षिण में पोर्ट आंगस्टा। तो कौन सा किसको जोड़ता है? यह जोड़ता है उत्तर में पोर्ट डार्विन और दक्षिण में पोर्ट आंगस्टा को। जलोढ़ मैदानों में निम्नलिखित में से किस अधिवासों निम्नलिखित में से अधिवासों का कौन सा प्रतिरूप मिलता है? रेखी प्रतिरूप, वृत्ताकार प्रतिरूप, आयताकार प्रतिरूप या फिर नेबुला प्रतिरूप। तो कौन सा है? सी ऑप्शन इसका आयताकार प्रतिरूप, सी ऑप्शन करेक्ट है। कोनाड विच्छिन्नता निम्नलिखित में से किसके बीच पाई जाती है? बाहरी और भीतरी कोर, सीएल और सी में यानी कि सियाल और सीमा, सीमा और नीफे या फिर ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल। तो किसके बीच पाया जाता है? यह पाया जाता है सियाल और सीमा के बीच में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ग्रेनाइट से निर्मित केंद्रित चट्टान है कोबाल्ट, स्लेट, नीस या फिर बेसाल्ट। कौन सा है? यह है नीस। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। ज्वालामुखी से निकलने वाली धूल और राख सामग्री को किस रूप में जाना जाता है? पायरोक्लास्टिक, हाइपरक्लास्टिक, हेपिरोक्लास्टिक या फिर सीरोक्लास्टिक। इसको जाना जाता है पायरोक्लास्टिक के नाम से। ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्न में से किसने प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? Harry Hess, Hallam, W J Morgan या फिर हर्ट हटर्जल ने। किसने किया था? इसको किया था पारित डब्ल्यू जे मोर्गन ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। भूदृश्य संरचना प्रक्रम एवं अवस्था का परिणाम है, यह किसका कथन है? पेंक, डेविस, हटन या फिर होम्स। तो यह किसका कथन है? यह जो कथन है यह है डेविस का। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस भू आकृति का निर्माण हिमानी अपरदन से नहीं हुआ है? सर्क, नूनाटक, हार्न या फिर डुमलिन। किसका नहीं हुआ है? तो डुमलिन का निर्माण नहीं हुआ, बाकी इन तीनों का हुआ है। लास्ट क्वेश्चन आज के इस सेशन का, ज्वार भाटा की उत्पत्ति संबंधित प्रगामी तरंग सिद्धांत यानी कि किसने प्रतिपादित किया था? जो सिद्धांत हैं और इसके प्रतिपादन है उससे जो रिलेटेड प्रश्न है उससे दो से तीन क्वेश्चन आपके टीजीटी एग्जाम में आएंगे, तो आप इसको ज़रूर से याद रखें और नोट कर लें कहीं। तो किसने किया था? यह किया था आपके विलियम वेल ने।